नमस्कार साथियों, आज आजकल आप न्यूज़ देख रहे हैं कि link your PAN with Aadhaar, यानी पैन कार्ड को आधार के साथ जोड़िए। कई जगह ये भी देखने को मिल रहा है कि आप जोड़िए वरना आपको एक हज़ार रुपये देने पड़ेंगे या एक हज़ार लगेंगे, इस तरह की खबरें भी आ रही है। लेकिन हकीकत कुछ और ही है। जब से आधार बना है, आधार उसके बाद आधार कार्ड से बहुत सारे लोगों ने पैन कार्ड बनाया है। जिन्होंने आधार कार्ड के जरिए, ओटीपी के जरिए पैन कार्ड बनाया, उनको आधार और पैन कार्ड लिंक करने की कोई ज़रूरत नहीं है। और जैसे कोई पुराने जो पैन कार्ड है जो आधार से नहीं बनाए गए थे, तो पिछले एक दो साल में बहुत सारे लोगों ने आधार और पैन कार्ड को लिंक कर दिया है, फिर भी ये न्यूज़ बार बार आती है। लेकिन यदि आप ये चेक करना चाहते हैं कि हमारा जो पैन कार्ड और आधार आपस में लिंक है या नहीं है, तो उसके लिए सबसे पहले आपको इनकम टैक्स की जो वेबसाइट पर आना होगा, ई फिलिंग वाली, इसमें यहाँ पर आपको क्विक लिंक्स देखने को मिलेंगे। तो इसमें यदि किसी को आधार लिंक करना है तो इस ऑप्शन पे जाएगा, और यदि आपको स्टेटस देखनी है तो लिंक आधार स्टेटस पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप लिंक आधार स्टेटस पे क्लिक करेंगे तो आपको पैन कार्ड नंबर पूछेगा और आधार नंबर पूछेगा, और दोनों आप दर्ज करेंगे और उसके बाद आगे कंटिन्यू भी क्लिक करेंगे तो उसका आधार लिंक है या नहीं लिंक सारा बताएगा। ये थोड़ा लोड ले रहा है, लोड लेते मैं आपको प्रैक्टिकल करके बताऊंगा कि इसमें मैसेज आता है। तो ये आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन बहुत सारी जो खबरें हैं हमारे सामने आती है तो बहुत सारे कन्फ्यूजन भी पैदा होते हैं। तो चलिए ये खुलता है, खुलते हैं मैं आपको आपको बता देता हूँ कि कैसे इसमें हमारा जो आधार और पैन है वो आपस में लिंक है या नहीं है, कैसे हम चेक कर सकते हैं। तो इस तरीके से ये पोर्टल खुल के आएगा। तो यहाँ पर ये लिखा हुआ है कि आपको यहाँ पर अपने जो पैन नंबर है वो एंटर करने हैं, यहाँ पर आपको अपने आधार नंबर वो एंटर करने हैं। तो आप यहाँ पर अपने पैन एंटर करिए और उसके बाद आप यहाँ पर अपने जो आधार नंबर वो आप एंटर करेंगे। और उसके बाद आप व्यू लिंक आधार स्टेटस पे जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपको एक मैसेज देखने को मिलेगा। अभी ये समथिंग एरर बता रहा है, ये ये मैसेज आपको आ गया है कि your PAN is already link with given Aadhaar number. कहने का मतलब ये आपके जो पैन नंबर है इस आधार नंबर से ऑलरेडी लिंक है, तो आपको ये आधार और पैन लिंक करने की ज़रूरत नहीं है। कहने का मतलब आपका एक बार यदि आधार है, आधार कार्ड के जरिए पैन कार्ड बना है तो आपको दोबारा आधार पैन लिंक करने की ज़रूरत नहीं है। और यदि आपने पहले ये लिंक करवा लिया तो आपको ये आधार पैन लिंक करने की ज़रूरत नहीं है और घबराने की भी ज़रूरत नहीं है। तो तो ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन दबा के नोटिफिकेशन ऑल पर क्लिक कर दें, जैसे मैं इस तरह का महत्वपूर्ण वीडियो बनाऊंगा उसका नोटिस आपको मिल जाएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।